हल्लो एवरिवर्ण एड वेकम तो शालीनी को पुपीट कर चानल तो भई जैसे कि मैंने आप लोगों को सिखाना शुरू किया हुआ है ग्रामर तो ग्रामर में हमारे नाउन, प्रोनाउन, कॉमन नाउन तो यह सब प्रकार हो गये हैं और आपने नहें देखे हैं तो प्लीज प्लेइलिस्ट में जाहिएगा तो आप लोगों को मिल जाएंगे सारे मेरे वीडियोज ओगे तो आज मैं आप लोगों सिखाने जा रही हूँ 5 अल्फाबेटिकल और्डर अल्फाबेटिकल और्डर, अल्फाबेट्स याने what अल्फाबेटिकल ओडर मिन्स एक्जेक्टल वर्ट तो अभी हम लोग देखते हैं किस तरह से यह अल्फाबेटिकल ओडर लगाया जाता है अल्फाबेटिकल ओडर और A, B, C ओडर is the order in which words are arranged according to the letters of the alphabet अगर कोई भी वर्ड आप लोगों को दिया गया है तो उस वर्ड को आप लोगों को अल्फाबेट के हिसाब से एरेंज करना है ठीक है तो जैसे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L ये एक लाइन से Z तक अल्फाबेट है है ना तो अब आप लोग जैसे इससे धीरे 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 आगे पड़ोगे तो सब समझ में आएगा आप लोगों को के तो अभी words, names अभी कुछ words और names यहाँ पर दिये हुए हैं जैसे के हैं अनीता, प्रिया, जैनी, सल्मा, हरप्रीब, एंड फ्रेनी तो अभी यह जो नाम हम लोगों को दिये हुए हैं तो अभी हम लोगों को इसे alphabetical order में लगाना है अभी alphabetical order means what? alphabetical order means A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, H, T, U, V, W, X, Y, Z में तो यह जो भी नाम दिये हुए हैं तो इसमें सब से पहले कौन सा alphabetic पहला वाला alphabetic नहीं हुए A, B, C, D, E, F आता है ना, तो F पहले आया, फ्रेनी, E, F, G, H G है नहीं आपे तो H आया फ़ीर a नहीं है तो J, K, L, M, N N Nita, Priya, Salva इस तरह से उकेए तो है ना, इस तरह से, में end मे तुम लोगों को और easy तरीके से बताने वाली हूँ पहले में book में जो है वो आप लोगों को explain करती हूँ तो आप लोगों को अगर समझ में नहीं आ भी रहा होगा अभी तो जो मैं end में आप लोगों को बताओंगी न तो उसके बाद में आपको 101% समझ में आ जाएगा तो पहले ये हम लोग complete करते हैं तो if you are given two or more words beginning with the same letter अभी समझो तुम लोगों को same letter से ही start होने वाले words मिलगे अभी जैसे के हम लोगों ने यहाँ पर देखा भी यह starting के जो word है यहाँ पर N है, P है, J है लेकिन यहाँ पर भी N आया, यहाँ पर भी N आया, यहाँ पर भी N आया तो हम लोग कैसे समझेंगे हैं न तो same अगर beginning में आप लोग का same letter है then you must look at the second letter of the words and then arrange them words in alphabetical orders like this तो समझो, आगे इन लोगों ने यहाँ पर हमें example दिया हुआ है इसमें words नेम सुनील, शाम, सोहम, सलीन, स्टैनी तो यह जो है, ऐसे ही start हो रहे है, है क्या नी तो अभी सब अगर S से ही start हो रहे है तो फिर हम लोग इसे किस तरब से alphabetical order में लगाएंगे तो इसके लिए हम लोग देखेंगे फिर second alphabet ठीक है, तो second alphabet में सुनील का U है H है, O है, A है, T है है ना, तो alphabetical order में अगर हम लोग देखते हैं तो A, B, C, D आता है ना, तो A, S के बाद जो सबसे पहला है वो A है alphabet तो सलीम पहले आएगा A, B, C, D, E, F, G, H आया तो sham आएगा, I, J, K, L, M, N, O तो O, Sohan, फिर P, Q, R, S, T T, फिर Stanny, फिर N में U, ओके, alphabet में N में U आता है तो this is how words are arranged in a dictionary or a telephone directory तो इसी तरह से dictionary जो है आप लोग के पास होगा आप देखते रहेंगे तो इसमें भी इसी तरह से लिखावा रहता है मीनिंग्स होगे रहें और telephone directory में भी पहले होती थी telephone directory अभी है के अनि मुझे नहीं पता तो उसमें भी इसी तरह से name and number लिखे जाते थे तो किसका भी number अगर name होगा तो हम लोगों को पता चल जाता था Now, example is very very important तो take it very seriously तो these animals have to enter the zoo in alphabetical order यह आपर कुछ animals है वो alphabetical order में zoo के अंदर enter होना चाहते है Help them to do so by writing their names correctly in an alphabetical order तो अभी हम लोगों को उनके जो नहीं से न alphabetical order में लिख कर सब लोगों को alphabetical order में अंदर भीजना है ठीक है अभी हम लोग यह जब solve करेंगे न तो आप लोगों के 90% doubt जो है सारे clear हो जाएंगे अभी देखो भी यहाँ पर इन लोगों ने first दिया है B तो क्यूं दिया है भी लोगों ने यहाँ पर क्यूं A से कोई start होने वर्ड नहीं है क्या जिना पर इसे बड़ा है elephant है lion चिता jack ओके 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 ठीक है भी तो A यहाँ पर है नहीं इसके लिए इन लोगों ने B से जो आया वो B-A-R-O-Direct start कर दिया तो B आया तो B-E-A-R-B-R और कोई वर्ड है क्या B से start होने आला तो नहीं है फिर अभी हम लोग दूनेंगे C, A, B के बाद आता है C, तो C, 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 C चीता, ओके लेकिन हम लोग ऐसे ही नहीं सोच सकते है क्या नहीं अगर और भी कोई वर्ड होगा तो C के उपर तो वो भी तो देखना पड़ेगा न हम लोग को चीता फिर ये है J, J, M, N, B, M, W, C, Cobra ओके, देखो वैं ये दो बार C आया है तो इसी तरह से ये लोग हम लोग उनको बेयोकूब बनाते है तो अभी A, B, C, D, E, F, G, H पहले आता है ना तो पहले आएगा चीता ओके, मैं इधरे नंबर लिख दू क्या ये यहाँ पर है टू नंबर देखो तो ये आएगा चीता ठीक है, फिर उसके बार C, O, Cobra, 3 आएगा ओके, फिर अभी A, B, C के बार आता है D तो D है क्या यहाँ पर भई A, B, C, D, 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 D से ले जाएंगे, ओके, तो E ये की है, elephant वाला, तो fifth में आएगा E, for elephant, E, F, F है वही यहाँ पे, F, F, F हो, fox तो मिला मुझे अभी, और कोई है, नहीं है, तो F और fox, six number पे आएगा, fox, और E, F के बाद आएगा, G, for giraffe, तो इन लोगों ने दिया है, और कहीं तो G नहीं दिखाए दे रहे था हम लोगों को, ढूंडो, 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 very smart, देखो, G for gorilla, वाउ, आप हो smart हो, very good, तो अभी, यहाँ पर भी G है, अभी यहाँ पर भी G है, तो दोनों G से start हो रहे, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अगला वाला alphabet देखने हैं न, तो I पहले आएगा, और O बाद में आएगा, इतना तो हम लोग को पताई हैं, है क्या नहीं, तो अभी 7 नमबर में आएगा जिराफ, and 8 नमबर में आएगा गोरिला, के, E, F, G के बाद आता है H, तो H कहा है भई, H, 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 E, तो यहाँ पर है न, हमें दिखाई दिया, और, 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 ओ, हिपोपोटमास, तो अभी हम लोग देखेंगे, दो-दो H आया है, तो वही Y पहले आता है या I पहले आता है, येस, I पहले आता है, तो 9 में आएगा हिपोपोटमास, and 10 में आएगा हैना, येस, G, H, I से कोई है, है क्या भई कोई आय वाला, नहीं है, येसे है कोई, जे, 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 जेकल मिला है मुझे, और, और, कुछ मिलदा है क्या तुम लोग उमको, जेकल, नहीं, ओके भई, तो ये है, जेकल, 11, I, J के बाद आता है, के, फे, के से क्या है भई, के, के, हाँ, अभी तुम लोग उनको समझ में आ गया, अभी तुम लोग ढूनने लग गये ना, कंगारू, 12, के, के, I, J, K के बाद आता है, L, तो L से, L से, L, लायन, और, कुछ है वही, ओ, लियोपर्ड भी है, ओके, और, कुछ है, L से, देख लेना अच्छा है, ना, ओके, तो अभी यहाँ पर है लायन, और है यहाँ पर लियोपर्ड, तो A, B, C, D, E, E, पहले आया है ना, E पहले आता है, E, F, G, H के बाद आयाता है, तो पहले क्या आएगा, लियोपर्ड आएगा, तो 13, लायन इस, 14, के, उसके पाद, L, M, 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 M सिक्स्टीन आए के ल, M के बाद N, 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 N P, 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 P पाइथन देंक़े हैं यहाँ पर पाइथन मिला मुझे तो P for पाइथन उसके आगे P नहीं है तो बहिए यह हो गया 16 पाइथन ओके P के बाद आता है Q है कोई Q में नमबर नाम है कोई Q वाला है कोई नहीं है Q के बाद आता है R तो R R Rhinosaur ओके तो अभी भइ 17 में आईगा Rhinosaur 17 में Rhinosaur 18 OP Q R के बाद आता है S S के उपर क्या है नहीं है इसके बाद रता है टी तो टी फॉर टाइगर टाइगर के बाद और कोई है टी नहीं है तो टाइगर 18 और 19 O B Q R S T U है यू नहीं है वी है वी भी नहीं है डबल्यू डबल्यू भी नहीं है वूल्फ के तो 19 वूल्फ एंड जेड फाजेब्रा 20 तो भै हम लोग को मिल गए है यह सारे नेंज तो अभी हम लोग इन्हें यहां पर लिख सकते हैं है ना तो यह है अल्फाबेटिकल और लगाने का तरीका ओके अभी देखो मैंने यहां पर यह अल्फाबेट्स लिखे हुए है ओके तो A B C D E F G H A G K L M N O P Q R H T U B W X Y Z लिखा है मैंने अभी आप लोगों को इन लोगों ने कुछ नाम दिये जैसे है अमर अमर फिर आईगा चितन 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 ऑके फिर उसके बाद चितन ऑके फिर उसके बाद सिता ठीक है यह चार नामों के हम लोग एक्जामपल देते हैं अभी ठीक है तो नेचुरल है A से यह स्टार्ट होने वाला है और आगे कोई A वाला नहीं है तो सबसे पहले आएगा A अलफाबेटिकल आउर्डर में अमर ओके फिर उसके बाद है चेतन और चितना अभी देखो भई C, C, H, H सेम है, E, E भी सेम है, T, T भी सेम है, A और यहाँ पर आया है A और यहाँ पर आया है N तो पहले A आता है के पहले N आता है तो of course A आता है तो सबसे पहले आएगा चेतन ओके फिर उसके बाद आएगा चेतना फिर end में आएगा C, T, I hope अभी आप लोगों को clear हो गया है फिर भी कोई doubt है if and but चल रहा है दिमाग में तो comment करना मुझे तो मैं live stream में आप लोगों को सिखा दूँगे तो आपके सारे doubts जो है वो clear हो जाएगे ओके तो चलो देन all the best, stay home, stay safe and bye bye